जय Shri Krishna friends, welcome to my channel food treasure by Meenakshi. आइए आज हम बनाते हैं इस झन्नाटेदार स्पाइसी ढाबा स्टाइल सावजी दाल कांदा। कांदा महाराष्ट्र में प्याज को कहा जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये एक बढ़िया महाराष्ट्रियन डिश है जिसे आप एक बार खाएँगे तो बार बार खाना चाहेंगे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सावजी दाल कांदा नागपुर स्पेशल। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कटोरी से थोड़ी कम चना दाल अच्छे से वॉश करके तीन चार घंटे के लिए सोक करके रख दी है। और जितनी क्वांटिटी मैंने दाल की ली है उतनी क्वांटिटी आराम से चार से पाँच लोगों के लिए पर्याप्त है, तो उस हिसाब से आप क्वांटिटी डिसाइड करें। अब ये देखिए तीन से चार घंटे बाद मेरी दाल अच्छे से सोख हो चुकी है और चलिए हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। हमने एक कटोरी दाल ली है तो हम चार बड़े बड़े साइज़ के अनियन ले रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं ये दाल कांदा रेसिपी है, इसलिए इसमें प्याज बहुत अच्छे से जाएँगे। हमने पाँच छः हरी मिर्चें ली है, आठ दस लहसुन की कलियां ली है और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। एक बोल भर के हमने हरा धनिया लिया है। तो सबसे पहले हम एक हरा मसाला ग्राइंड करते हैं, जिसके लिए मैं ये हरे धनिए को मिक्सर के पॉट में डाल रही हूँ। अब मैं पाँच छः हरी मिर्चें भी इसी पॉट में डाल दे रही हूँ और लहसुन की कलियाँ और अदरक। और अब मैं इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। ये सब्ज़ी या आप कह सकते हैं दाल थोड़ा तेज़ स्पाइसी होती है और मैं चाहती हूँ कि मैं इसे ग्रीन चिली से ही ज़्यादा स्पाइसी बनाऊँ, इसीलिए मैंने इसमें चार पांच ग्रीन चिली डाली है। और जो प्याज मैंने लिए थे उसे मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। और ये मसाला भी पिस चुका है मेरा। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं दाल कांदा, जिसके लिए मैंने कम से कम पाँच टेबल स्पून ऑयल लिया है। इसमें थोड़ा ऑयल ज़्यादा जाता है। और जब ऑयल गर्म हो गया तो मैंने उसमें half teaspoon mustard seed add किया है और हाफ टी स्पून मैं उसमें ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून ही मैं उसमें हींग ऐड कर रही हूँ। अब मैंने दो तेज पत्ते उसमें डाल दिए हैं, पाँच से छः मैं लौंग डाल रही हूँ और पाँच से छः मैंने काली मिर्च डाली है। जब ये मसाले अच्छे से भुन गए तब मैं उसमें एकदम फाइनली चॉप्ड जो मैंने अनियन रखे थे काट के उसे मैं डाल दे रही हूँ। और अब असली प्रोसेस शुरू होती है, क्योंकि हमें प्याज को अच्छे से पाँच दस मिनट तक, पंद्रह मिनट तक धीमी आंच पर भुनते जाना है। हमारे प्याज बहुत अच्छे तरीके से भुनने चाहिए, तभी इस दाल का टेस्ट जो है निखर कर आता है। तो अब बस फ्लेम को हम लो कर देंगे और प्याज को पाँच दस पंद्रह मिनट तक के भुनते चले जाएंगे।
और अब लगभग पाँच सात मिनट हो चुके हैं प्याज को भुनते हुए। अब मैं इसमें अपना हरा मसाला ऐड करूँगी, जो हरी धनिया, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च से बना हुआ है। इसे भी मैं प्याज के साथ में आराम से पाँच सात मिनट और लो फ्लेम पर भून लूँगी। इस मसाले में हमें ध्यान रखना है कि हमने काले मिर्च, लौंग, हरी मिर्च सभी कुछ ऐड किया है, इसीलिए हम इसमें लाल मिर्च तीखी वाली ना डालते हुए काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और ये देखिए, प्याज कितने अच्छे तरीके से भुन चुके हैं, थोड़े ब्राउनिश हो गए हैं। और अब इस स्टेज पर हम इसमें एक बड़ा टमाटर जो है वो छोटे छोटे साइज़ में कट करके डाल रहे हैं। आधा टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और डेढ़ टीस्पून मैं इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, जो कलर तो देगी मगर तीखा नहीं होगा। और मैं इसमें एक टीस्पून गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे इसमें काला मसाला जाता है जो महाराष्ट्र में बहुत अच्छे से मिलता है, बट मैंने गरम मसाला ऐड किया है ताकि जहाँ से भी लोग बनाएँ उन्हें इजी हो। और मैंने इसमें एक कटोरी मिक्सर का पॉट में से निकालकर पानी डाल दिया है ताकि सारे मसाले एक साथ अच्छे से ब्लेंड हो जाएँ। और ये देखिए, हमारे मसाले अब बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। अब इस स्टेज पर हम इसमें चना दाल ऐड करेंगे। और अब चने दाल को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद मैं इसमें एक से डेढ़ ग्लास लगभग पानी डालूँगी, क्योंकि एक बॉईल आने के बाद हमें इसे लो करके कम से कम 15 से 20 मिनट तक कुक होने देना है, जब तक हमारी दाल अच्छे से गल जाती है। ये देखिए, आधा ग्लास पानी मैं इसमें और डाल रही हूँ। तो इन ऑल टोटल मैंने इसमें डेढ़ ग्लास पानी डाला है। ये दाल थोड़ी गाढ़ी ही होती है। और अब देखिए, हमारी दाल में अच्छा सा बॉईल आ चुका है। अब हम इसे एक बार चलाकर इसकी फ्लेम लो कर देंगे और इसे कवर करके रख देंगे। अब पाँच मिनट और हो चुके हैं। अब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। लगभग एक टीस्पून मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लें। और बढ़िया, अब हम इसको ढक करके लगभग 10-15 मिनट के लिए कुक करने के लिए छोड़ देंगे। और अब 10-12 मिनट हो चुके हैं। मैं एक बार दाल को चेक कर लेती हूँ अच्छे से कि यह प्रॉपर कुक हुई है या नहीं हुई है। थोड़ी खड़ी ये दाल वैसे भी रहती है, एकदम मैश करके नहीं बनाई जाती। थोड़ा केयरफुली करें। और ये देखिए अच्छे से गल चुकी है। मैं इसी स्टेज पर इसकी फ्लेम ऑफ कर रही हूँ, हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो और पाँच सात मिनट आप इसको कुक कर सकते हैं। और अब मैं इसे सर्विंग डिश में निकाल रही हूँ। ये सावजी दाल कांदा स्पाइसी, टेस्टी, यम्मी होता है। तो आप फ्रेंड्स बनाइए और ज़रूर खुद भी खाइए, अपनों को भी खिलाइए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.